Guys welcome to psych awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो जैसे ही कल मैंने कम्युनिटी पोस्ट करा था कि आज हम बात करेंगे career opportunity of BA psychology, MA psychology की बात, आप कैसे Army, एयरफोर्स, नेवी या फिर पैरामिलिट्री ज्वाइन कर पाएंगे, ठीक है। तो उसके बारे में बात करेंगे। अगर आप फ्रेशर हैं, आपने बीए psychology करी है, आपने एमए psychology करी है, या फिर या फिर आपने एमफिल भी करी है, पीएचडी, तो भी आप Army को ज्वाइन कर सकते हैं psychology के बेसिस पर एज अ psychologist या फिर एज अ Counselor। तो उसकी बात करेंगे। सबसे पहले जो बात करते हैं, पहली जो opportunity आपके लिए हो जाती है बीए psychology के बेसिस पर ओपन। जब मैं अपना बैचलर psychology कर रहा था तो मैंने भी इस opportunity में मैं गया था और मैंने भी इस वैकेंसी को दिया है। तो काफ़ी अच्छी ये पोस्ट है जिसका नाम है आपका एजुकेशन एंड स्ट्रेस Counselor। एक सेंट्रल गवर्नमेंट की पोस्ट है ग्रुप सी लेवल की, बट ये बात याद रखना कि ये एक यूनिफॉर्म जॉब है, ठीक है। इंडियन तिब्बत बॉर्डर पुलिस में ये पोस्ट निकलती है as a head constable education and stress counsellor के नाम से। इसमें क्वालिफिकेशन जो मांगते हैं आपसे बीए इन psychology मांगते हैं, और जो बच्चे बीएड वाले हैं वो भी इसमें अप्लाई कर पाते हैं। तो दो साल में एक बार ये जॉब आती है आपके निकल के। इससे पहले जो वैकेंसी 2018 में आई थी, 2020 में ही आनी थी, बट कोविड के चलते वैकेंसी नहीं आ पाई, तो 2021 में भी नहीं आई। तो आप देखते हैं 2022 में ये मे बी मई, अप्रैल या मई तक की वैकेंसी आ जाएगी आपकी। बीए psychology अगर आपने करा है तो आप इसमें जा सकते हैं। यूनिफॉर्म जॉब है इसमें, दिल्ली में शुरू में इसकी पोस्टिंग होती है और प्रमोशन काफ़ी अच्छे हैं। बात करूँ इसकी सैलरी की, तो इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ के अकॉर्डिंग आपकी रहती है। बाकी आपको जो कैंटीन फैसिलिटी, डीएनएस अलाउंस या टीए वगैरह आपको इसमें सब मिलते हैं, राइट। तो ये काफ़ी अच्छी जॉब है जिन बच्चों को यूनिफॉर्म जॉब पसंद है। psychology के बाद आप Counselor लग सकते हैं पैरामिलिट्री के अंदर। सबसे बेस्ट opportunity मुझे लगती है ये सिंपल बीए psychology। पेपर भी बहुत ईजी होता है। जब वैकेंसी आएगी तो मैं बता दूंगा आपको क्या पेपर का पैटर्न है। बट ये समझ लीजिए आपका इसमें फिजिकल होता है, रनिंग होती है आपकी गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए, छोटी सी running, physical test, height measure और उसके बाद test, written and medical. Interview था बट इंटरव्यू यहाँ से हटा दिया गया है। 2018 में जब मैंने दी थी तो उसमें इंटरव्यू था, राइट। बट अभी जो वैकेंसी आएगी इसमें आपका इंटरव्यू नहीं होगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात हो गई है कि इंटरव्यू उन्होंने हटा दिया है। ग्रुप सी की जॉब आती है। अब बात करता हूँ अगली की जो आप ज्वाइन कर सकते हैं, वो है आपकी इंडियन नेवी के अंदर। अगर आपने एम ए इन psychology या एम एस सी इन psychology करा है आपने, सिंपल 55% मार्क्स अगर आपके पास हैं तो आप इंडियन नेवी ज्वाइन कर पाएंगे। आप कैसे इंडियन नेवी में, जैसे आई टी बी पी में एज ए Counselor ज्वाइन कर सकते हैं आप, बट इंडियन नेवी में आप एज अ psychologist ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसमें क्या opportunity थी, अगर आपने एम ए एम एस सी करी है पचपन परसेंट यानी फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ, तो आप इजीली इस पर जा सकते हैं। आपका इसमें कोई भी रिटन टेस्ट नहीं होगा। और ये जो वैकेंसी है आपके दो या ढाई साल के बीच में निकलती है। इससे पहले 2017 मिड में या 18 मिड में आई थी वैकेंसी, उसके बाद से मैंने अभी देखी नहीं है, बट मे बी 2022 में ये वैकेंसी आएगी। तो आपसे ये जो ये जो वैकेंसी है ये आपकी ऑफिसर पोस्ट है, राइट। एसएससी सीनियर कोई टेक्निकल इसमें नाम है इसका, एसएससी ब्रांच करके आती है, ये एजुकेशन डिपार्टमेंट के आती है। इसमें आपका काम क्या होता है, काउंसलिंग करना, जो सोल्जर्स हैं, ऑफिसर जो ट्रेनिंग कर रहे हैं नेवी में, उन्हें आपको गाइड करना का काम होता है। और एसएसबी वगैरह जो होती है यानी इंटरव्यू वगैरह कंडक्ट करना का आपका काम इसमें होता है। तो ये वैकेंसी है आप, ठीक है आपकी। इसमें जो आपकी सैलरी रहती है नेवी के अंदर, जो आपके एमए के बाद होती है, नाइन्टी थाउजेंड या एट्टी थाउजेंड से आप ज्वाइन करते हैं, ऑफिसर एंट्री है, ठीक है। ये एक तो ऑफिसर एंट्री आपकी नब्बे हज़ार के करीब आपकी इसमें सैलरी रहती है और आप इजीली इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। आपको एक फॉर्म भरना होता है और उसके बाद आपका सिलेक्शन होता है सीधे इंटरव्यू के लिए फॉर्म के बाद, ठीक है। एक पाँच दिन का एसएसबी होती है, उसके बाद आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है, ट्रेनिंग आपकी होती है इसमें एक साल की। तो आईटीबीपी हो गई, नेवी हो गई। बात करता हूँ अगली की जो मेन है आपकी, जो आप ज्वाइन कर सकते हैं Indian Army में। देखो Indian Army में पहले बीए psychology के बेसिस पर एक एजुकेशन हवलदार की वैकेंसी आती थी जो Army ने बंद कर दी है, ठीक है, वो तो अब आती नहीं है। तो वो भी एक गाइडेंस के ऊपर ही रहती थी, आपको पढ़ाई करानी होती थी बच्चों को, जो वहाँ सोल्जर ट्रेनिंग कर रहे हैं, ऑफिसर ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनको आपको गाइड करना होता था, ये काम था। बट अभी जो ओपन करी है दोबारा से, वो डीआरडीओ के थ्रू इन्होंने ओपन करी है, ठीक है। अब डीआरडीओ के थ्रू कैसे, डीआरडीओ को DIPR defence institute of psychology research, आपको सबको पता होगा, ठीक है, एक डिपार्टमेंट है जिसमें psychologist की साइंटिस्ट की पोस्ट आती है, साइंटिस्ट बी करके आई थिंक पोस्ट आती है, जिसमें आपसे M A psychology with sixty percent marks आपके पास हो, यानी अगर आप अगर आपने एम ए में साठ यानी साठ परसेंट फर्स्ट डिवीजन अगर आपकी एम ए में है और साथ में आपके पास नेट है, ठीक है, तो आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको तीनों पर आपको ज्वाइन कर सकते हैं। देख जैसे कि डीआरडीओ में वैकेंसी निकलती है हर दो साल में, ये भी इससे पहले आपकी ये उन्नीस में आई थी, बीस इक्कीस में नहीं आई, तो बाईस में आने के पूरे चांसेस है कि वैकेंसी आएगी आपकी। अब कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, M A with sixty percent marks plus आपके पास नेट हो तो आप डीआरडीओ में जा सकते हैं। कैसे जा सकते हैं, आपका इसमें आप फॉर्म भरेंगे और आपके एक सिंपल सा इंटरव्यू होगा और उसके बाद आपको प्रेफरेंस मिलेगी कि आप Indian Army, Indian navy या इंडियन एयरफोर्स, इन तीनों में से किसी एक को आप चूज़ करेंगे, ठीक है। टोटल वैकेंसी बीस या बाईस, ट्वेंटी ट्वेंटी टू के समथिंग पोस्ट होती है। इन तीनों में से आपको एक चीज़ चूज़ करनी है कि Army, नेवी, एयरफोर्स, इनमें से एक में आप जाएंगे, वहाँ पर आपका काम होगा इंटरव्यू कंडक्ट करना, काउंसलिंग करना, इंटरव्यू लेना, ये सब आपके वहाँ काम रहते हैं। सैलरी इसमें भी एट्टी थाउजेंड प्लस आपको ही मिलती है, ठीक है, एट्टी थाउजेंड करीब आपको इसमें सैलरी मिलती है। और एक जो जो बच्चे पूछते थे सर Counselor कैसे बनते हैं, तो Counselor Army में के अंदर आप Counselor की कोई पोस्ट अभी आती नहीं है, बट हाँ इंडियन एयरफोर्स में Counselor की पोस्ट आती है। इंडियन एयरफोर्स में कैसे जा सकते हैं, अगर आपने बी ए psychology या फिर एम ए psychology अगर आपने करी है प्लस आपके पास डिप्लोमा है गाइडेंस एंड काउंसलिंग का, तो आप इंडियन एयरफोर्स में जा सकते हैं। इसके लिए वैकेंसी जो आती है आपकी, वो आती है आपकी एजुकेशन इंस्ट्रक्टर के नाम से। पिछले साल वैकेंसी आई थी जो जिसका फिजिकल तेलंगाना में हुआ था, जितना मुझे याद है मेरे कुछ कलीग्स गए थे उसमें। तो अभी जो वैकेंसी आने वाली है वो 2022 में आएंगी, अक्टूबर तक में भी आ जाए एजुकेशन इंस्ट्रक्टर की। आपसे बी ए psychology प्लस आपके पास डिप्लोमा हो गाइडेंस काउंसलिंग या फिर M A psychology diploma guidance counselling आपके पास हो, तो आप इंडियन एयरफोर्स यानी आई ए एफ में एज अ Counselor ज्वाइन कर सकते हैं या फिर एज अ psychologist भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है। इसमें जो आपकी सैलरी बता दूँ आपको, ये एक ऑफिसर एंट्री नहीं है, ठीक है, ये लाइक एयरमैन है। इसके बाद आपका पहला प्रमोशन ऑफिसर में होता है, तो इसमें सैलरी फिफ्टी थाउजेंड तक रहती है। यहाँ भी आपका काम वही इंटरव्यू कंडक्ट करना, फिजिकल ट्रेनिंग कराना, मेंटली ट्रेनिंग वगैरह, बहुत सारे काम होते हैं, मेंटल हेल्थ चेकअप सोल्जर्स का, सारे इसमें काम होते हैं, ठीक है। तो एयरफोर्स में आप ऐसे जा सकते हैं, B A M A psychology आपके पास, साथ में आपके पास डिप्लोमा कराओ तो आप आराम से ज्वाइन कर पाएंगे इंडियन एयरफोर्स को, राइट। तो ये ये चीज़ें इसमें वैकेंसी रहती हैं। और बाकी मैं बात करूँ आप कैसे एक जो डीआरडीओ की है वो मैंने आपको बता दी कि डीआरडीओ में कैसे जाओगे। सबसे ईजी जो मुझे लगती है वैकेंसी वो है आपकी आईटीबीपी की, क्योंकि आईटीबीपी में सिंपल बीए psychology आपने करा है, कोई परसेंटेज नहीं मांगते हैं, राइट, कोई आप डिप्लोमा नहीं मांगेंगे, सिंपल आपको एक फिजिकल लेंगे और उसके बाद इंटरव्यू हटा दिया है इंटरव्यू उन्होंने, और सीधे फिजिकल, रिटर्न एंड मेडिकल और आपकी ज्वाइनिंग। तकरीबन तीन महीने के अंदर पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर देते हैं आईटीबीपी वाले। तो आईटीबीपी में जो बताया मैंने कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको यूनिफॉर्म सर्विस पसंद है तो आप आईटीबीपी जरूर ज्वाइन करना। टोटल जो वैकेंसी रहती है वो पिछली बार की वैकेंसी जब मैंने खुद दी थी तो 75 के प्लस वैकेंसी थी, बट इस बार जो वैकेंसी रहेंगी वो 110 या 120 रहेंगी, जितना मुझे पता है इसके बारे में। और psychology से बच्चे ये मानिए पता ही नहीं होता, क्योंकि ना न्यूज़पेपर में आएंगी ये वैकेंसी, ना आपको कहीं ऑफिशियल उसमें कोई जो गवर्नमेंट वेबसाइट है उसमें मिलेंगी, बट ये आपको मिलेंगी आईटीबीपी की वेबसाइट में। तो इस video डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप चेक करते हैं ना क्या इसकी मेजरमेंट है, कितनी हाइट मांगते हैं, क्या गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए, ठीक है, बहुत इसमें जा सकते हैं आईटीबीपी के अंदर। और प्रमोशन बहुत अच्छे हैं, तकरीबन आप as a head constable group C में आप ज्वाइन करते हैं थर्टी फाइव थाउजेंड के प्लस में, तो पहला जो प्रमोशन है आपका आईटीबीपी के अंदर एज अ Counselor जो होता है आपका वो एएसआई में होता है तीन साल में। उसके बाद तीन साल में आप जाएंगे एसआई, फिर बाकी पाँच साल में आप इंस्पेक्टर, तो तीन स्टार जॉब तक आप जा सकते हैं Counselor के थ्रू, राइट। फिर आगे आप असिस्टेंट कमांडेंट कुछ भी आप अगर आप डिपार्टमेंट एग्जाम दें तो आपके बहुत opportunity खुल जाती है आगे जाके। और बात करूँ प्रमोशन की आपकी नेवी के अंदर, नेवी में जो एम ए psychology के बेसिस पर आती है, देखो अभी नेवी में जो वैकेंसी अभी भी आई है एजुकेशन ब्रांच में, मैं कल ही चेक कर रहा था तो वैकेंसी आई है, बट वो एम ए इन इंग्लिश और एम ए इन हिस्ट्री के लिए आई है। उसमें मांगा है M A history with sixty percent, जो बच्चे एम ए हिस्ट्री से वो तो भर सकते हैं, ठीक है, बट एम ए psychology की दो या ढाई साल के गैप में आती है, तो दो हज़ार बाईस में मे बी आ जाए तो उसमें आपसे ऑफिसर एंट्री है, ठीक है, ये डायरेक्ट आपका एस एस बी होगी, कोई आपका रिटर्न नहीं होता इसमें, कोई फिजिकल भी नहीं होता, ये भी अच्छी बात है आपका इसमें नेवी के अंदर। एम ए psychology साठ परसेंट, जाओ इंटरव्यू दो और उसमें आपका सिलेक्शन होता है, ईजी रहती है। फॉर्म वैकेंसी तकरीबन आपकी रहेंगी दो या तीन, ये मैं बता दूँ आपको भी, दो या तीन सौ ऊपर वैकेंसी नेवी के अंदर नहीं रहती एजुकेशन ब्रांच में psychology के लिए, तो दो या तीन वैकेंसी होगी, सैलरी एट्टी थाउजेंड के करीब आपकी उसमें रहती है। और डीआरडीओ में जो वैकेंसी है वो इस साल आएगी दो हज़ार बाईस में, सॉरी दो हज़ार बाईस फेब या मार्च तक मुझे लगता है आज आ जानी चाहिए वैकेंसी, क्योंकि लेट हो गया था, इक्कीस पानी थी, बट नेट का रिजल्ट ही आपका बाईस जनवरी के लास्ट में आएगा, तो वैकेंसी भी वही जब फेब, फेब लास्ट तक आपको देखने को मिल जाएंगी डीआरडीओ के अंदर। डीआरडीओ के अंदर बेस्ट ये है कि आप डीआरडीओ से रिसर्च वर्क में काफ़ी जा सकते हैं, जैसे आप नेवी, एयरफोर्स या Army तीनों में से एक चीज़ ज्वाइन करते हैं, राइट। तो इन तीनों में से जब आप एक चीज़ ज्वाइन करेंगे तो आप जैसे कंबाइंड डिफेंस सर्विस सीडीएस का एग्जाम होता है, तो आप सीडीएस का इंटरव्यू लेने के लिए आपको बैठाया जाता है, एनडीए के इंटरव्यू में आप बैठते हैं, नेशनल डिफेंस अकेडमी के एग्जाम में आप बैठते हैं इंटरव्यू के लिए, तो ये सब एसएसबी के आपको बैठाया जाता है। और सैलरी प्रमोशन बहुत अच्छा होता है, as a colonel I think as a major तक आप पहुंचते हैं इस वैकेंसी से, ठीक है। ये यूनिफॉर्म जॉब नहीं है, ये बात ध्यान रखना। बट मुझे लगता है कि कभी-कभी यूनिफॉर्म आजकल जितना सुन रहा हूँ मैं कि आ, कुछ चीज़ें चेंज होने वाली हैं कि जो psychologist डीआरडीओ जाता है Army में उसे यूनिफॉर्म जॉब भी मिल जाए, यानी यूनिफॉर्म भी आपको पहनने मिल सकती है अगर जो बिल वगैरह पास होने वाले हैं, अगर ये होते हैं तो, जितनी मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन है। बाकी एयरफोर्स में आपको बताया कि आप B A psychology, M A psychology से जा सकते हैं एयरफोर्स में एज अ Counselor, और Army में जाने के चांसेस कुछ नहीं है, Army में से आप डी आर डी ओ में जाएंगे, ठीक है। और पहले मिलिट्री में आई टी बी पी निकालती है वैकेंसी आपकी ये, और साथ में एक वैकेंसी निकालती है आपकी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बी एस एफ, ठीक है, सीमा सुरक्षा बल। बी एस एफ की वैकेंसी चार साल पहले आई थी, मैं आपको बता दूं, उसके बाद से अभी तक कोई वैकेंसी नहीं आई है बी एस एफ की। तो चार साल पहले आई थी वैकेंसी बी एस एफ में, वो भी Counselor के बेसिस पर आई थी, उसमें आपसे M A psychology plus diploma मांगा था, तो वो परमानेंट वैकेंसी थी और वो भी यूनिफॉर्म जॉब थी। उसके बाद से बी एस एफ ने कोई भी वैकेंसी नहीं निकाली है, तो उसके बारे में मैं कंफर्म नहीं कर सकता कि बी एस एफ वैकेंसी कब आएगी, बट चार साल पहले आई थी, उसके बाद से अभी तक कोई वैकेंसी आई नहीं है। अगर आती है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, उसकी चिंता आप मत करिए, ठीक है। और सबसे मेन जो रही वो आई टी बी पी रही आपकी, उसके बाद Indian air force. Indian air force की जो एक वैकेंसी है, मैं बताइए आपको एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर की, वो इस साल में भी आ जाए बाईस में, तो उसकी इन्फॉर्मेशन देखते रहिए, रहिएगा, क्योंकि न्यूज़पेपर में नहीं आता, कोई भी वैकेंसी न्यूज़पेपर में आएगी नहीं। अगर आप सोचते हैं कि न्यूज़पेपर में आपको मिल जाए तो नहीं मिलेगी, आपको ऑफिशियल वेबसाइट में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो बाकी psych Awareness चैनल है, आपको उसमें अपडेट मिल जाएगी पूरी, इसी टेंशन मिल जाएगी कि वैकेंसी कब आएगी कब नहीं आएगी, ठीक है। मैं वैकेंसी का अपडेट डाल दूंगा अगर आती है तो वैकेंसी, और क्या उसका पैटर्न रहेगा वो भी मैं आपको डिफाइन कर दूंगा अच्छे से पूरे तरीके से, ठीक है। बाकी आपकी कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा। बाकी इस video को पसंद आई तो ज़्यादा लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता है अगली video में, तब तक के लिए थैंक यू।